असलाम वालेकुम रह्मतुल्लाहिबरकातुम। बचो हम फ्रेक्शन्स पढ़ रहे हैं। फ्रेक्शन्स में हमने एडिशन भी देखा। उसके बाद सब्ट्रेक्शन भी देखा। मल्टिप्लागेशन भी और फिर डिवीजन भी देखा। क्या है प्रीथे करते हैं। क्या बोल रहा है। प्रीथे कट्प्लाइबरकाताय को तो उसमें से क्या करती है वो तैन मीडर को करती है। कड़ देखा। करती है और और भाकी गानारव चाहता आपके और ऑपिव हुखत Earn टीपिपल से क्वार्पर करती है और предлаг PFT के पास कितने मिटर तो क्लॉध कितना है ऑफ क्लॉध कितना है जाते हैं काट के अलग करती है और बाकी जो बाच गया उसको वो डिस्टिबूर्ट करती है तीन लोगों में कितने लोगों में तीन लोगों में अब एक लोगों को कितना आएगा एक आदमी को कितना आएगा वो हमने देखना है देखिए हम questions में हमारे पास क्या है यहाँ पे जो पृदी के पास जो total cloud है वो कितना है शाबाज total cloud है उसके बास 5 by 7 मीटर कितना है 5 by 7 मीटर अब वो cut कितना करती है she cuts वो कितना cut करती है 4 by 10 मीटर अगर 4 by 10 मीटर उसमें से वो cut देती है तो remaining बाकि कितना बाज जाएगा तो देखिए यहाँ पे total है 5 by 7 इसमें से 4 by 10 को काटती है तो हमारे पास remaining आ जाएगा इसको हम subtract करेंगे तो वो कितना आ जाएगा 10 into 5 50 minus 7 into 4 28 divided by 10 into 7 70 वो आ जाएगा 22 divided by 70 अगर हम इसको कसर काटेंगे तो वो कितना जाएगा 11 divided by 35 मैंने 2 से काटा 2 into 11 और 2 into 35 कितना बाज गया remaining 11 by 35 meter total जो कपड़ा उसके पास बाज गया अब यह करती है कि 11 by 35 meter कपड़ा जो इसके पास बाज किया है cloth इसको divide करना है इसने तीन लोगों में तो इसको divide करते हैं 35 divided by कितने में तीन लोगों में divide करना है तो देखे यहां पे हमने division आलोड़ी सीखे है तो इसको क्या करेंगे into इसका denominator में 1 हागा तो यह बाज आएगा 1 divided by 3 तो इसको किजिए multiply 11 into 1 कितना आजाएगा 11 divided by 35 into 3 हो आजाएगा 105 meter of cloth तो इसलिए जो एक आदमी के पास यह था हमारा part number first जिसमें हमने देखना था कि एक आदमी को कितना मिलेगा तो एक आदमी को कितना मिलेगा 11 by 105 meter of cloth अब हम second part को देखते है तो second part किया है हमारे पास जो second part है is it possible sorry second part है 20 by 3 liter milk is being distributed among 10 persons जो total milk है वो कितना है question बोज़ रहा है कि total milk है अगर हमारे पास 20 by 3 liter कितना है 20 by 3 liter is being distributed among 10 persons इसको divide करना है कितने लोगों में 10 लोगों में how much milk would 1 person get अगर 10 लोगों में 20 by 3 liter milk है इसको divide करेंगे 10 लोगों में तो एक आदमी को कितना आएगा वो हमने करना है तो हम सिधा directly करेंगे 20 by 3 liter है तो इसको divide कीजिए तो 20 by 3 divide by क्या करेंगे हम 10 which is equal to 20 by 3 into 1 by 10 तो यह आजाएगा 20 into 1 20 divided by क्या आजाएगा 30 0 और 0 cut which is equal to 2 by 3 liter यह हमारे पास answer आजाएगा अगर यह हुआ कि 2 by 3 liter एक आदमी को मिलेगा मैं देखता हूं question number second को question number second क्या है is it possible to give 20 by 3 kg of sugar to each of 10 person from the stock of 66 kg of sugar यह बोदरा कि यह possible है कि अगर हमारे पास 66 kg है total sugar कितनी है 66 kg तो कि यह possible है कि अगर हम 10 लोगों में इसको distribute कर सकेंगे हर एक को कितनी आने चाहिए 20 by 3 एक को भी 20 by 3 देंगे दूसरे को भी तीसरे को भी तो इसी तरह 10 लोगों को अगर हम 20 by 3 kg आएंगे तो क्या यह बराबर आजाएगा 66 का कि यह नहीं आएगा 66 तो इसको हम चेक करेंगे तो देखते हैं conditions हमारे पास given हो क्या है कि total जो sugar है हमारे पास 66 kg है तो कितने लोगों में distribute करनी है 10 लोगों में और हर एक को कितने आनी चाहिए 20 by 3 kg आनी चाहिए इसका मतलब यह हुआ कि अगर हम 66 kg को कितने लोगों में divide करेंगे 10 लोगों में तो हमारे पास एक आदमी को कितने आनी चाहिए 10 by 3 इसका result आना चाहिए ठीक है तो यह हमारे पास conditions होती है अब हम चेक करेंगे क्या यह पॉसिबल है या नहीं है तो सालो किजिए इसको यह 66 डिवाइड को किजिए इंटू में तो 10 का क्या बान जाएगा 1 डिवाइड बाई 10 इकोल टू क्या जाएगा 20 डिवाइड बाई 3 तो अब देखिए यहाँ पे हम कैसे सालो करेंगे यहाँ पे 2 से कसर काटेक है 2 5's are 10 2 3 is are 6 2 3 is are 6 33 इंटू 1 डिवाइड बाई 5 इकोल टू 20 डिवाइड बाई तो 33 इंटू 1 यह क्या जाएगा 33 डिवाइड बाई 5 इकोल टू 20 डिवाइड बाई 3 तो यहाँ पे क्या होगा हमारे पास cross multiplication होगा 33 into 3 33 into 3 equal to 20 into 5 अब 33 into 3 कितना होता है 99 equal to 20 into 5 कितना होता है 100 अब मुझे बताए क्या 99 100 के बराबर होता है के नहीं होता है obviously नहीं होता है 99 100 के बराबर नहीं होता है अगर 99 100 के बराबर नहीं होता है इसका मतलब जो यहां पे question में condition दी गई थी वो गलत है तो which is not possible इसका मतलब कि यह possible नहीं है कि 66 kg को 10 लगों में distribute करें तो हर एक को 20 by 3 kg मिलेगी यह possible नहीं है तो यह से हमने चेक किया कि इसकी को हमने सालो किया जैसा हमें result मिले 99 equal to 100 तो यह हमें पता है कि यह possible नहीं है तो इसका मतलब यह हमारे पास possible नहीं है तो बचो आज के लिए इतना ही अब मुझे अजाज़त दीजिए खुदा हाफिज